हेलो नमस्कार, कैसे हो आप सभी भाई nursing officers and doctors. I think सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले जिन स्टूडेंट्स का NEET के अंदर LOW SCORE आया है तो ये EXAM जरूर दो, FORM OUT लगभग बिल्कुल अभी ये सारे एग्जाम्स के FORM OUT हो चुके हैं और काफी बच्चे इसमें डिले भी हो गए होंगे। तो प्यारे बच्चे आज की ये वीडियो है पूरी एंड तक देखना। और NEET में अगर आपका LOW SCORE है तो आपका सौ परसेंटेज यहाँ आपसे आपका करियर बन सकता है। बहुत बेहतरीन रणनीति आपको मैं बताने वाला हूँ प्यारे बच्चे NEET में LOW SCORE स्टूडेंट्स के बारे में। तो प्यारे बच्चे ध्यान से इस वीडियो को देखना। मैं डायरेक्ट मुद्दे की बात पे करता हूँ आपके सामने। देखो आप सभी प्यारे बच्चों को मैं बता दूं, जिस बच्चे का जैसे ड्रॉपर है, फ्रेशर है, रिपीटर है, अब NEET की तैयारी करते हुए दो साल हो गए, तीन साल हो गए, लेकिन कहीं बात नहीं बनी। एक तो उनके पास बार बार एक ही ऑप्शन निकल के आता है, सर जी ये क्या है, NEET वाला। अगर आपके अंदर हिम्मत कहीं बची है तब तो NEET है। अब नहीं सर हम NEET से मन भर चुका, हम बहुत परेशान हो चुके हैं, हमें NEET नहीं करना। तो अब आगे तीन नॉर्मल बेसिक ऑप्शंस कौन से हैं जो आपका फ्यूचर बना देंगे। तो प्यारे बच्चे सबसे बेस्ट ऑप्शन अभी जो आपके ट्वेल्थ पास के बेसिस पर एक EXAM लगता है जिसको हम बोलते हैं बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस EXAM। फिर उसके अलावा एक नॉर्मल बीएससी होती है, उसके बेसिस पर आपका कैरियर क्या होगा, और नॉर्मल बीएससी नर्सिंग करोगे तो आपका कैरियर क्या होगा। ये सारी जॉब अपॉर्चुनिटी आपको इस एक सिंगल वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूं प्यारे बच्चे। और इस नंबर पे आप कॉल मैसेज कर लेना, फिर भी कोई डाउट रहता है निन्यानवे सात सौ छियासी तीन सौ सतहत्तर ये हेल्पलाइन नंबर है जो आपकी हमेशा से हेल्प करेंगे अपकमिंग EXAM को लेकर प्यारे बच्चे। तो अब हम बात करें जिन बच्चों ने ट्वेल्थ पास करी NEET में नहीं हुआ, तो सबसे पहले बीएससी नर्सिंग करने के लिए क्या होना चाहिए। तो जिस स्टूडेंट्स को बीएससी नर्सिंग करनी है उसकी मिनिमम एज क्राइटेरिया सत्रह साल होना चाहिए। कब तक प्यारे बच्चे? इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक आपकी एज मिनिमम सत्रह साल होनी चाहिए। और ट्वेल्थ पास किससे किया होना चाहिए? फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से, ठीक है। और हर स्टूडेंट्स का राज्य हर सभी के स्टेट्स के फॉर्म भर सकता है बच्चे। अब मैं आगे बढ़ना चाहूँ, बीएससी नर्सिंग के कौन कौन से फॉर्म। देखो हमारे बैच, हमारा नया ऑफलाइन बीएससी नर्सिंग का एम्स और आरजीएस पीजीआई चंडीगढ़ का नया ऑफलाइन फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है पंद्रह जून से। आप हमारे टीचर्स की डेमो क्लासेज क्लासेज वगैरह हमारे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हो। और कंप्लीट कोर्स प्यारे बच्चे चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको देखने को मिल जाएगा बच्चे। अब हम बात करते हैं, ये देखो हमारा ऑफलाइन क्लासेज का माहौल है। अभी आपके सामने ये वाला फॉर्म तो जा चुका है। देखो ये फॉर्म हर साल आता है प्यारे बच्चे, और आप इस फॉर्म से चूक जाते हो। आप केवल एक NEET का फॉर्म भरते हो, ये आपके पास अपॉर्चुनिटी होती है और आप इस अपॉर्चुनिटी को छोड़ देते हो। हमेशा एम्स बीएससी नर्सिंग का फॉर्म जो निकलता है बच्चे, वो निकलता है आपका मार्च और अप्रैल के मध्य निकलता है। और एम्स बीएससी नर्सिंग केवल गर्ल्स कर सकती है। और अब इसकी जो सीट थी पहले एक हज़ार छियालीस से अब बारह सौ साठ सीट हो चुकी है, ट्वेल्व सिक्सटी सीट्स हो चुकी है एम्स बीएससी नर्सिंग के अंदर। और इसमें केवल गर्ल्स फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन बॉयज के लिए भी अपॉर्चुनिटी होती है, बॉयज पैरामेडिकल का कोर्स कर सकते हैं।
अब पैरामेडिकल का कोर्स बॉयज कर सकते हैं। अब सर ये हमारे पास 2024 का सीजन निकल गया, अब हम इसका फॉर्म नहीं भर पाए, हम चूक गए, तो अब और क्या करें। अभी एक अभी आपके सामने कुछ दिनों के अंदर विद इन सेवन डेज के अंदर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, यहाँ पर आपको वो नोटिफिकेशन मिल जाएगा। पीजीआई चंडीगढ़ का फॉर्म आने वाला है, पीजीआई चंडीगढ़ का फॉर्म आने वाला है, वो गर्ल्स के लिए सबसे बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है एम्स बीएससी नर्सिंग के बाद। अब प्यारे बच्चे एक आपके फॉर्म आता है Rajasthan university of health science का, जो हर कोई हर स्टेट का बच्चा भर सकता है। राजस्थान वाले बच्चों को तो 85 रिजर्वेशन हो जाता है और 15 परसेंटेज अदर स्टेट वालों को। तो अगर प्यारे बच्चे आपको बीएससी नर्सिंग करनी है, आपकी इच्छा हो रही है, क्योंकि देखो बीएससी नर्सिंग के बाद का कैरियर भी मैं आपको समझाने वाला हूं, इस एक वीडियो में आपके सारे डाउट्स दूर होंगे। तो प्यारे बच्चे आरयूएचएस बीएससी नर्सिंग का फॉर्म इसी मंथ में जून के बोले तो 10 जून तक आपको ये फॉर्म देखने को मिलेगा। ट्वेल्थ पास वाले बच्चे फॉर्म भर सकते हैं, गर्ल्स एंड बॉयज दोनों भर सकते हैं। इसमें बीएससी नर्सिंग एम्स से केवल गर्ल्स कर सकती है, लेकिन राजस्थान से गर्ल्स एंड बॉयज दोनों ही बीएससी नर्सिंग का कोर्स कर सकते हैं। सिलेबस में प्यारे बच्चे केवल केवल ट्वेल्थ आएगी और एग्जाम आपका जुलाई की जगह अभी ये एग्जाम अगस्त के फर्स्ट वीक में होगा। तो जो आपने NEET में पढ़ा वो सारी चीजों में हेल्प हो जाएगी, कोई अदर से चीजें आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है बच्चे। अब अगर हम लोग बात करें कोई बच्चा यूपी से, एमपी से, बिहार से, अदर स्टेट से, तो यूपी के फॉर्म की लास्ट डेट जा चुकी है, एमपी की अपकमिंग है, बिहार की जा चुकी है और अदर स्टेट के लिए मैं स्पेशल वीडियो बनाता रहता हूं। तो अभी आप ये मौका मत चूकना, आपने एम्स वाला मौका चूक गए हो। ये फॉर्म अब दो से तीन दिन के अंदर अंदर सारे फॉर्म आपके सामने और आ जाएंगे अदर स्टेट के। एम्स वाला मौका आपका चूक गए, लेकिन आपको मैं एक ऐसा कैरियर बता रहा हूं जो आपके भविष्य को सुधार के रख देगा। जो आप हर साल ड्रॉप लेते हो, रिपीट करते हो, उस चीज से बाहर निकलिएगा। और फिर भी कोई डाउट रहता है तो देखो आप इस नंबर पे कॉल करके बोल देना कि Dinesh Sir को, Dinesh Sir के नंबर दे दें या Dinesh Sir से बात करवा दें, मैं आपको और अच्छे से गाइड कर दूंगा आपके अच्छे फ्यूचर को लेकर। अब उसके बाद हम बात करते हैं, अब ये देखो ये तो कैरियर वो था, अब हम बात कर रहे हैं कि किसी बच्चे ने बीएससी नर्सिंग कर ली, उसके बाद कैरियर क्या होगा। नॉर्मल बीएससी नर्सिंग करने के बाद वो बच्चा नॉर्सेट नर्सिंग ऑफिसर बन सकता है, जिसमें 80 परसेंटेज गर्ल्स की सीट होती है और 20 परसेंटेज बॉयज की। अगर नॉर्सेट नर्सिंग ऑफिसर नहीं बन पाया तो राजस्थान का सीएचओ का एग्जाम दे सकता है, या अपने हर एक स्टेट के अंदर नर्सिंग ऑफिसर का एग्जाम कंडक्ट होता है वो दे सकता है। प्यारे बच्चे जॉब पीरियड छह घंटे का होता है, केवल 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 छह घंटे का जॉब पीरियड होता है और सैलरी नाइन्टी के पर मंथ। अब आप सोचो मेडिकल लाइन में कैरियर बनाने का इससे बेस्ट ऑप्शन क्या होगा आप लोगों के पास, बीएससी नर्सिंग। इसलिए अगर आपके NEET में कम स्कोर है तो आप कोई गलत स्टेप ना उठाएं, आप प्रिपरेशन करें, जारी रखें। अब सर मेडिकल में जाने की इच्छा नहीं, मेडिकल से मन भर गया, हमने घर वालों के कहने पर, पड़ोसियों के कहने पर जबरदस्ती हमने NEET की तैयारी करी थी, लेकिन हमारा मन नहीं था। कोई बात नहीं बच्चे, अब तूने बीएससी कर ली, नॉर्मल बीएससी कर ली, तो ये चार पांच रास्ते तेरे सामने हैं। तो एसएससी की तैयारी कर सकता है, एसएससी, सीजीएल, सीपीओ, इसके लिए नॉर्मल, नॉर्मल ग्रेजुएशन की डिग्री चाहिए, तो वो तेरी कंप्लीट हो जाएगी। नॉर्मल बीएससी तीन साल का होता है। और अगर एक और चीज है, एक साल और जोड़ के तो बीएससी इंटीग्रेटेड कोर्स कर ले, बीएससी विद बीएड, तो उसमें तेरे को फायदा क्या होगा कि तू एसएससी के एग्जाम भी दे पाएगा और तेरे सामने ये टीचर वाले रास्ते खुल जाएंगे, क्योंकि अब बीएड वाला सिस्टम बंद हो चुका है, अब आप सेकंड ग्रेड का एग्जाम दे पाओगे चार साल बाद। तो देखो बीएससी नर्सिंग करके भी कैरियर बना सकते हो और बीएससी विद बीएड करके टीचर में भी कैरियर बना सकते हो। हेडेक फ्री काम है, शनि सोमवार को जाना है, सैटरडे को वैसे छुट्टी रहती है, तो छ-, सरकारी स्कूल में तो थे जानो हो कितने वर्कलोड होया करे, तो इतो खास कोई वर्कलोड नहीं करे, सत्तर से अस्सी हजार सैलरी होया करे सेकंड ग्रेड मास्टर की, और आराम से गांव में मास्टर कहलाओगे थे आराम से जिंदगी। जो सबसे सुकून की जो जॉब है ना दुनिया में, वो है मास्टर वाली, और वो भी सरकारी मास्टर की, कोई हेडेक नहीं है, कोई किसी को कुछ रिपोर्ट नहीं देना, तो सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी ये है। और थोड़ी सी बेहतरीन आपने बीएससी बीएड कर रखी है तो एमएससी के साथ फर्स्ट ग्रेड के लिए बीएड अप्लाई करके फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम बोले तो एमएससी चाहिएगी, और बीएससी बीएड आपकी हो चुकी है तो एमएससी के साथ साथ आप फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम भी दे पाओगे। और बेहतर करना है और ज्यादा पैसे कमाने हैं तो एमएससी के बाद एक एग्जाम होता है नेट का, ठीक है, नेट क्वालिफाई कर लो, तुम्हारे NEET से दस गुना ज्यादा हार्ड एग्जाम आता है, लेकिन पेपर में चैप्टर तेरह ही क्वेश्चन आते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री कुछ नहीं आती, केवल बायो आता है। उसके बाद आपका असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम होगा, कॉलेज में लेक्चरर जाओ, दो तीन घंटे काम करो, वीक में छुट्टियां करो, तुम्हारी मर्जी, कोई दिक्कत नहीं है, मजे ही मजे तुम्हारे, ठीक है। तो ये तुम्हारे सामने ऑप्शन है एमएससी करने के बाद, लेकिन उसके लिए प्रोसेस बहुत लंबा हो गया, आपको बहुत पैसेंस रखना पड़ेगा। अब चाहते हो कि सर हमें पैसेंस है नहीं, हमें तो जल्दी से जॉब चाहिए, तो उसके लिए अभी ट्वेल्थ बेस पर लैब असिस्टेंट की वैकेंसी आएगी। Gs Planet Institute की online e learning application download करो, वहां पर ये ऑफर चल रहा है चार सौ निन्यानवे रुपए का, वो अग्नि बैच लो, उससे तैयारी करो, सैलरी चालीस से पचास हजार। तो ये सारे के सारे कैरियर ऑप्शन मैंने आपको बताए हैं प्यारे बच्चे। तो अब आपकी मर्जी है, कोई ऑफलाइन आकर पढ़ना चाहे पढ़ सकता है, ऑनलाइन पढ़ना चाहे तो ऑनलाइन पढ़ सकता है। मैंने आपको सारे वो रास्ते दिखा दिए जो आपके सामने आपके कैरियर को लेकर बेटर रहेंगे। इनके लगभग के फॉर्म कुछ को निकल गए हैं, कुछ के निकलने वाले हैं, तो इस तरह करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मैं हर एक वीडियो का आपको अपडेट देता रहता हूं ताकि आप उन फॉर्म को फिलअप कर पाओ। और आज की वीडियो कैसी लगी मेरे लाडले बच्चे, प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना, ताकि अपकमिंग हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपसे प्यारे बच्चों के पास सबसे पहले देखने को मिले। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद, जय Bharat, love you to all student. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ बढ़िया अपडेट के साथ।